Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacotherapeutics का जो हम लोग चैप्टर पढ़ रहे थे उसका लेक्चर नंबर टू, और ये इस चैप्टर यानी कि हेमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर का फाइनल लास्ट चैप्टर, लास्ट लेक्चर है, ठीक है, जिसके अंदर लोग पढ़ने वाले हैं megaloblastic anemia, ठीक है ना। anemia की एक प्रकार होती है जिसको हम लोगों ने देखा था, ठीक है, टाइप्स ऑफ anemia के अंदर। तो फटाफट इसको देख लेते हैं हम लोग जो हमारे काम की चीजें हैं, ठीक है। तो क्या है ये megaloblastic anemia, होती क्या है? तो megaloblastic anemia is a form of macrocytic anaemia, ठीक है। इसको हम लोग मैक्रोसाइटिक anemia भी कहते हैं। मैक्रो मतलब बड़ा, साइटो सेल है ना, सेल का साइज थोड़ा सा इंक्रीज कर जाता है। अब ब्लड डिसऑर्डर, एक ब्लड का डिसऑर्डर है, हम सबको पता है। That happens when your bone marrow, ये तब होता है जब तुम्हारा bone marrow produces stem cells that make abnormally large red blood cell, ठीक है। तो मेगेलो, तो मेगेलो समझ लेना लार्ज, क्या निशानी इसकी? लार्ज आरबीसी। जब तुम्हारे बोन मैरो जो सेल्स बनाते हैं, जो सेल्स आगे जाके रेड ब्लड सेल्स में कन्वर्ट होने होते हैं, वो प्रॉपर तरीके से आरबीसी में कन्वर्ट ना होकर के बड़े साइज के हो जाते हैं, ठीक है, प्रॉपर वर्क नहीं करते हैं। Megaloblastic anaemia is a type of vitamin deficiency. क्यों हो जाती है ये? एक विटामिन की डेफिशिएंसी की वजह से होता है, ठीक है, इसलिए विटामिन डेफिशिएंसी anemia भी कहते हैं। That happens when you don't get enough vitamin B twelve, ठीक है, एंड और विटामिन बी नाइन या फोलेट जिसे हम लोग कहते हैं। तो कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम कब आती है, यानी कि कहीं ना कहीं ये हम कह सकते हैं आरबीसी का मैच्योरेशन जो उसकी जब ये पैदा होता है और ग्रो करता है, इस प्रोसेस के दौरान ये घटना घटती है और ये प्रॉपर सही तरीके से मैच्योर नहीं हो पाता है, ठीक है। विटामिन की कमी की वजह से ऐसा होता है। एटियोलॉजी की बात करें तो क्या हो गया, कोबालामाइन भी कहते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी हो गई या फोलेट डेफिशिएंसी हो गई। विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी कब हो जाती है? डिक्रीज्ड इंजेशन, वेजिटेरियन है हम लोग, प्रॉपर नहीं खा रहे हैं इस विटामिन को। इंपेयर्ड एब्जॉर्प्शन, खा तो रहे हैं लेकिन हमारा इंटेस्टाइन इसको प्रॉपर एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है, या फिर इंपेयर्ड यूटिलाइजेशन, एब्जॉर्ब भी हो गया, हमारी बॉडी इसको प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं कर पा रही है, तो अल्टीमेटली इसकी कमी हो जाएगी। या फॉलेट, ठीक है, जो फॉलेट विटामिन बी नाइन था। Decrease ingestion, prolong parenteral feeding, alcohol, बहुत दिनों से अल्कोहल पी रहे हो आप, या पेरेंटरल फीडिंग है, लिक्विड ज्यादा पीते हो, ठीक है, तो इस टाइप की में फोलेट की कमी हो जाएगी। Impaired absorption, small intestine proper काम ना करे तो ये हमारी बॉडी में प्रॉपर एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा। इंपेयर्ड यूटिलाइजेशन, हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब तो हो गया बट प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं हो पा रहा है। ड्रग इंड्यूस्ड, ठीक है, drug induced example sulpha drug, methotrexate, यानी कि कह रहा है इंपेयर्ड यूटिलाइजेशन, बॉडी में जब एब्जॉर्ब तो हो गया है, प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं कर पा रही हमारी बॉडी। क्यों? क्योंकि जो सल्फा ड्रग खा रहे हैं हम लोग, या मीथोट्रीजेट खा रहे हैं या फिनाइटोइन खा रहे हैं, उसकी वजह से प्रॉपरली एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है। देन इंक्रीज रिक्वायरमेंट, प्रेगनेंसी या हीमोलिसिस के टाइम पे अगर इसकी रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है और हम उस रिक्वायरमेंट को पूरा ना करें तो दिक्कत आ जाएगी। Increase loss, loss through urine, अगर यूरिन में बहुत ज्यादा निकल जाए तो भी इसका दिक्कत हो जाती है।
कुछ ड्रग्स होते हैं जो इसको इनहिबिट करते हैं मेटाबॉलिज्म में, ठीक है। मिसलेनियस है, कई बार इनबॉर्न एरर होता है और कई बार अनएक्सप्लेन्ड डिसऑर्डर है, पता ही नहीं चल रहा क्यों हो रहा है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, आगे आते हैं। पैथोजेनेसिस बड़ा सिंपल है, देखो हम यहाँ पे बात समझ लें, या अगर तुम लोग यहाँ देख पा रहे होगे, ठीक है, क्या देख पा रहे हो, ये नॉर्मल सेल है और इसका न्यूक्लियस है। यहां पर ये सेल का साइज, सेल ये रहा, इसका अंदर न्यूक्लियस है, इसका साइज बड़ा हो गया है, न्यूक्लियस का साइज बड़ा हो गया, प्लस देख रहे हो जालीनुमा है ये न्यूक्लियस, कैसा है ये, जालीनुमा, सीव, ठीक है ना, सीव लाइक स्ट्रक्चर आ जाता है इसके अंदर, जालीनुमा। तो ये हमारा एबनॉर्मल हो गया। तो देख ले जरा क्या है, तो कह रहा है vitamin B twelve and folate की डेफिशिएंसी हो जाएगी, उसकी वजह से डीएनए सिंथेसिस प्रॉपर नहीं होगा, जिसकी वजह से डिलेड न्यूक्लियर मैचुरेशन, जो न्यूक्लियस है इसका मैचुरेशन थोड़ा डिले हो जाएगा। साथ साथ होना चाहिए किसके साथ में, सेल के ग्रोथ के साथ में होना चाहिए, बट नहीं होगा। सेम टाइम पर एक और चीज हो रही है, हीमोग्लोबिन, ठीक है ना, प्रोटीन सिंथेसिस नॉर्मल है, यानी कि हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस नॉर्मल है, साइटोप्लाज्म तो मैच्योर कर गया, यानी कि सेल मैच्योर कर गया, turns pink from blue due to the haemoglobin, hemoglobinization as it matures, ठीक है ना, तो ब्लू से पिंक हो जाता है जैसे ये मैच्योर हो जाता है, तो ये तो ग्रो कर गया, लेकिन न्यूक्लियस पूरी तरीके से ग्रो नहीं कर पाया। हुआ क्या, न्यूक्लियर साइटोप्लाज्मिक डिससिंक्रोनी हो गई, डिससिंक्रोनी, इनमें तालमेल बिगड़ गया। साइटोप्लाज्म पहले मैच्योर कर चुका है, न्यूक्लियस ने मैच्योर नहीं हुआ है, that is even cytoplasm mature, cytoplasm mature हो चुका है, nucleus is seen immature, nucleus immature है as sieve like sieve like with fine chromatin, इसके अंदर धागे नुमा हमें क्रोमेटिन दिखाई पड़ जाते हैं। और अल्टीमेटली ये जो कंडीशन होती है इसकी वजह से क्या होता है, इंट्रामेडुलरी एपोप्टोसिस ऑफ प्रिकर्सर, यानी कि हम कह सकते हैं एपोप्टोसिस ऑफ प्रिकर्सर, जहां से बन के आ रहे हैं उनकी डेथ होती है और अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, anemia हो जाएगा, ठीक है। जिन सेल से बन के आ रहे हैं उनका एपोप्टोसिस ऑफ प्रिकर्सर, प्रिकर्सर मतलब जिससे बन के आ रहे हैं ये, उन सेल्स की डेथ हो जाएगी और अल्टीमेटली क्या हो जाएगी, anemia हो जाएगा। तो ये प्रोसेस है, यहाँ पे ध्यान रखेंगे न्यूक्लियस मैच्योर नहीं हो पाता है लेकिन साइटोप्लाज्म हमारा मैच्योर हो जा रहा है। क्लियर है, आगे आते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। तो क्या क्या है, मलाइज, मलाइज होता है बेचैनी टाइप बॉडी में रहना बहुत ज्यादा, ठीक है ना, ब्रीथलेसनेस, सांस नहीं आएगी, paresthesia, sore mouth, weight loss, ठीक है, ग्रे हेयर, इंपोर्टेंस है ना, इंपोर्टेंसी हो जाएगी जिसे नपुंसकता भी कहते हैं, poor memory, depression, personality change. अब तुम लोग कह रहे हो सर पैरास्थेसिया, ठीक है, ये चीज मैंने छोड़ दी, जो चीज मैं छोड़ देता हूं बीच में उसका मतलब है कि वो चीज जनरल बहुत से लोगों को नहीं पता होता, तो जो चीजें आराम से याद हो जाएं, हेलुसिनेशन है, विजुअल डिस्टर्बेंस है, जो चीजें आराम से याद हो जाए उनको याद रखो, ठीक है, उनको सबको याद रख पाना शायद तुम लोगों के लिए पॉसिबल ना हो। क्या क्या साइन आ जाएंगे, स्मूथ टंग, टंग एकदम स्मूथ हो जाएगी, एंगुलर चिलोसिस, ये साइड में यहाँ पे वो आ जाएगा, vitiligo, skin pigmentation, heart failure और पायरेक्सिया। तो ये साइन सिम्टम्स है कुछ हमको जो कि ये बताते हैं क्या कि यस, क्या हो गया है, megaloblastic anemia हो गया है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है बातें? अब अगेन अगर हम बात करें नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट की, तो यहां पर क्या है, megaloblastic anemia caused by lack of folate, folate की कमी से हो रहा है, तो हम कोशिश करेंगे फॉलेट प्रोवाइड करवा दें। May be treated with oral और इंट्रावीनस फॉलिक एसिड सप्लीमेंट, इसीलिए फॉलिक एसिड दिया जाता है। फॉलिक एसिड जो खाते हैं वो फॉलेट की कमी को पूरी करता है। कुछ हम लोग डाइटरी चेंज कर देंगे, खाने पीने में चेंज ले आएंगे। डाइटरी चेंजेस क्या है, also help boost folate level. जो डाइटरी चेंज करेंगे यानी कि खाने पीने में बदलाव लाएंगे, उससे फॉलेट लेवल बढ़ेगा। More foods to incorporate into your diet, जैसे कि for vitamin B twelve, egg, chicken, red meat, milk खाएंगे। फॉलेट डेफिशिएंसी के लिए leafy green vegetables, peanuts, oranges, है ना, वो सारी वेजिटेबल्स खाना स्टार्ट करेंगे ज्यादा मात्रा में जिनमें ये पाया जाता है। फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट <coughs> अगेन क्या रहेगा, विटामिन बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी कमी करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, treated with hydroxycobalamin hundred micro M G intramuscular in five doses, two और three days apart, followed by maintenance therapy of hundred microgram every three month, है ना। हम लोग क्या करते हैं, हाइड्रोक्साकोबालामाइन का इंजेक्शन लगाते हैं फाइव डोजेस, है ना, टू और थ्री डेज अपार्ट, दो से तीन दिन के अंदर इसकी पांच डोज लगती है। फिर इसको मेंटेन रखने के लिए एवरी थ्री मंथ में हम ये थाउजेंड माइक्रोग्राम का डोज देते रहते हैं। अगर फोलेट की डेफिशिएंसी है, oral folic acid five M G daily for three week, तीन हफ्तों तक ओरल फॉलिक एसिड देते हैं, five M G will treat the acute deficiency, acute deficiency को कवर कर देगा। And five M G once weekly is adequate maintenance. जब ये कवर अप हो गया है, वो मेंटेन करने के लिए कि हाँ अब दोबारा से कमी ना हो जाए, तो फाइव एम जी वीक में एक दिन खाने रहती है, ठीक है ना। तो ठीक करने के लिए, और जब ठीक हो चुका है तो वापस से कमी ना हो जाए उसे मेंटेन करने के लिए, दोनों की डोज में चेंजेस आ जाते हैं। Prophylactic folic acid in pregnancy will prevent megaloblastic in women at risk. Prophylactic folic acid in, prophylactic मतलब जो फीमेल्स प्रेग्नेंट है उनको शुरुआत से हम लोग क्या देते हैं, फॉलिक एसिड देना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि हमें पता है उनमें कमी आएगी ही आएगी, तो भविष्य में उनके पास ये प्रॉब्लम नहीं आती है, फॉलिक एसिड की कमी नहीं होगी और उनको megaloblastic anemia नहीं होगा, ठीक है ना। तो कुछ खास नहीं था, ऑलमोस्ट पुराने वाले चैप्टर से मिलता जुलता था, ठीक है ना। Pharmacological management, non pharmacological, okay, कोई चीज क्लिनिकल, तीसरा कोई चीज मिस होगी क्या इसमें? अच्छा तीसरा, तीसरा दो बार कर दिया, ठीक है, वही मैं कहूँ छह होने चाहिए थे, ठीक है, ओके, कवर अप है ये। उसके बाद ये अपना छोटा सा ऐप तुम लोगों की हेल्प करने के लिए, ठीक है ना। तो छोटा सा लेक्चर है, आगे वाला लेक्चर भी pharmacotherapeutics में ऐसे छोटे छोटे से बनेंगे हर एक उसके चैप्टर के, ठीक है ना। तो कोशिश करो एक दिन में दो, दो से ज्यादा याद नहीं करना है, उससे क्या है याद करना आसान रहेगी, ठीक है ना। बात बाकी ये अपना ऐप है, ये मेरा नंबर है, और सबसे जरूरी चीज पढ़ाई करनी है और रिवाइज करना है। Okay, all the best.